एक ट्रबल आर्टिस्ट को रियल वर्ल्ड में एक एंजल मिली वो ट्रैप्ट थी तो उसे वो बचा लेता है इसके बात उसके ग्रीड की वज़े से सब कुछ कॉम्प्लिकेट हो गया अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इससे लाइक कर दीजएगा अब बिना गिज़ दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गैरेक्टर जिसका नाम है नेट यह हमसे इंट्रोडियोस होता है अक्स्वल में वो एक ट्रमपेट प्लेयर है जब वो यंग था बहुत ही फेमस हुआ करता था पर उसकी हालत अब बहुत खराब है इसके बाद स्टीट में एक आदम को बूलिया लग की शायद उस आदमी के कोई और दुश्मन थे नेट की जान बच जाती है वो आदमी डेट बॉड़ी के पास आया उससे कुछ लिया और यहां से चले गए नेट टाउन से बहुत ही दूर था तो उसे वैसे ही चलते चलते जाना पड़ता है फिर उसकी नज इंजल का कोश्यूम पहना हुआ था पर वो खुद भी इंजल से कम नहीं नेट उसमें इंट्रेस्टेड हो गया उसे पास से देखना चाता था बाहर आकर उसके ट्रेलर तक वो पहुच जाता है लेली गुस्से में उससे कहती है तो उन्हें पैसे पेक किये थे और शो खतम हो चुका है अगर फिर से आए तो मेरे आदमी तुम्हें बहुत मारेंगे नेट कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो मैं इसी टाओं में ट्रंपेट बजा रहा था अब मैं अपना रस्ता भूल चुका हूँ प्लीज मुझे एक ड्रिंक ओफर करो ड्रिंक के बाद मैं चला जाओं कि मैं जाना चाहती हूँ लिली की इंगलिज बहुत है अच्छी थी जुसने मूवी देख देख कर सीकी है अपनी वींग्स की वज़े से उससे तकलिफ हो रही थी नेट कहता है इसे उतारने में मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ वो कहती कि मैंने कोशिश की है लिली ने अब तुम्हें यहां से चले जाना चाहिए नेट जाते जाते कहता है अगर तुम्हें यहां से भागने में किसी हेल्प की जरूरत हो तुम्हें कर सकता हो लिली इसके लिए मना कर देती है जब वो बहार आया तो खिड़की से लिली की विंग्स देखता है वो अब अपने विंग्स निकालने की कोशिश कर रही थी, ये कोई कॉस्च्यूम नहीं, तो उसके एक्च्वल विंग्स है, वो रियारिटी में एक एंजल है, लिली ने नेट को अपने टेलर में आने दिया, इसके बीचे एक रीजन था, अपने यंग एज में, नेट बहुत ही फेमस चुनती है, बाहर आने के बाद कुछ लोग नेट को घेर लेते, ये लिली का बॉस था, वो उससे कहता है, तुम लिली को मुझसे क्यों चुराना चाहते हो, मैं उसे तुम्हारे जैसे लोगों से ही बचाता आ रहा हूँ, वो यही जगा पर डस्विन में पड़ी हुई थी मैंने उसे लाइफ दी है, वो नेट पर बहुत गुसा हो गया, उसे मारने वाला था, तब ही लीली काड़ी लेकर टेंड में गुसा देती है, जल्दी से उसने नेट को बचा लिया, ये दोनों दूर आकर गैस टेशन पर हैंग आउट कर रहे थे, नेट अपने फ्रेंड को उस गैंक्स्टर के साथ मेरे एक मेटिंग फिक्स करो, उसकी फ्रेंड कहती है क्यों तुम्हे मार डालेगा, ये फोन चलते चलते नेट लीली को देख रहा था, जो उड़ने का ट्राय कर रही थी, थोड़ा सा आसमान में वो फ्लोट भी करने लग गई थी, उससे देखता ह रह गया, उसके पास आता है, वो कहती है, इस विंग्स के लिए में जरा बड़ी हूँ, अगर राइट विंग हो तो थोटी फार फ्लोट कर सकती है, नेट एक्साइट होकर उसके पिक्चर्स लेता है, गाड़ी में लीली नेट से पुछती है, ये हुआ क्या था, नेट ने लगा, नेट भी कहता है, तुम इतनी ब्यूटिफुल हो, तुम्हारे भी बहुत सारे लवर्स होंगे, इसके बाद ये दोनों एक मॉटेल में आके, लीली यहाँ के बैलकनी से ओशन को स्मेल कर सकती थी, उसने अब तक सी देखा नहीं, नेट कहता है, सी बहुत ही सप्राइस था, वो कहता है, कि कभी भी ओल्ड नहीं हो सकता, वो हमेशा विंग्स को देखकर सप्राइस रहेगा, लीली को ये सुनकर बुरा लग गया, उसे लगता है, कि बहुत ही अजीब है, इस वर्ल में बिलॉग नहीं करती, उसे सब की तरह नॉर्मल होना था, नेट उसे बाद में सौरी कहता है, जब सुबा होए, तो वहाँ से गायब हो गई थी, नेट उटने के बाद उसे कई भी ढोडनी पाता, बहुत ही डिस्टब हो गया, बाहर आया, तो एक आदमी नुसे का, क्यों तुम्हारा ट्रक लेकर चली गई, जाने से पहले उसने कॉल भी लगया था, नेट फोन बूत के बाद जाता है, नोट पैड पर उसने पेंसिल से स्क्रैच किया, उसे एक एड्रिस मिला, यह डॉक्टर का एड्रिस था, जल्दी से वहाँ पर वो बहुत जाता है, लीली इस डॉक्टर के बास अपने विंग्स को निकालने के लिए आई हु लीली को भी फर्स टाइम किसी ने एक्सेप्ट किया, तो उसे बहुत अच्छा लगा, नेट ने डॉक्टर को धम की दी, अगर इसके बारे में उसने किसी को भी बताया, तो उसे मार डालेगा, अपनी सिटी में आकर, नेट फिर से अपने फ्रेंड को कौल लगाता है, उसक हमेशा उसके साथ ही रहूंगा, मैं सिर्फ उसके फ्यूचर का एक पार्ट उसे दे रहा हूँ, नेट लीली को बेज देने वाला है, पर फिर भी कुछ कट हमेशा रखेगा, उसे प्रोटेक्ट करता रहेगा, नेट की फ्रेंड ने पूचा, लीली में ऐसा क्या है, जो उस मैंने तुम यही मार डाला, तो मुझे उसके पास जाकर पाने में कोई भी रोक नहीं सकता, नेट कहता है, मुझे पता नहीं कि वो कहा है, अगर थोड़ी दिर में मैंने मेरे फ्रेंड को कॉल नहीं किया, तो लीली हमेशा के लिए गायब हो जाएगी, गैंस्टर नेट को म यह फिर एक कंसर्ट की जगा मीटिंग फिक्स करते हैं, अगले दिन एक रिमोट सी जगा पर आकर, लीली और नेट यह दोना हैंगाउट कर रहे थे, लीली पूछती है, तुम तो बहुत ही फेमस थे, तो अब हुआ क्या, वो कहता है, तब मुझे बूरी आदत पढ़ गए ड्रग्स वेगिरा, इस वज़े सो बरबाद हो गया था, गैंग्स्टर कंसर्ट पर पहुचा, उसके पास एक लड़की आए और बाइनकुलर देखकर चली गए, एक ओपन कंसर्ट था, तो दूर से वो लीली को और नेट को देख सकता है, नेट कोई भी चीज रिस्क नहीं करना चाता, वो लीली के विंग्स को देखना चाता था, तो लीली ने भी ओपन कर दिये, गैंग्स्टर भी देखकर सप्राइस हो जाता है, उसने अपने आदमी को का, जा और नेट को मार डालो, उस लड़की वो मेरे पास लेकर आओ, नेट और लीली दूर थे, तो जल्द कहीं लेकर जलता हूँ, वो उसे एक बड़े से ठेटर में लेकर आया, वहाँ पर सी की पेंटिंग थी, लीली ने देखा, ये फेक था, पर फिर भी उसे ब्यूटिफुल लगा, वो नेट से बुछती है, क्या कभी तुमने शादी की थी, वो कहता है कि हाँ, मैं उसे सबसे जादा प्यार करता था, उसकी अपडेट हो चुकी है, लीली नेट से उसका ट्रमपेट सुनना चाहती थी, नेट भी बहुत ही ब्यूटिफुल सी धुन बजाता है, लीली की आखों में आसो आगे, वो कहती कि ये सब कुछ बहुत ही परफेक्ट है, एक मूवी की तरह, वो ट्रक्स करता था, उसकी वज़े से ही उसकी वाइब भी ट्रक्स करने लग गई, उसने अपने आखों के सामने उसकी डेट देखी थी, उसे बहुत बुरा लगता है, आज रात इन दोनों में नजदी किया बहुत बढ़ चुकी थी, सुबाओने पर गैंग्स्टर अचानक इनके रूम में पोच गया, वो नेट पर जाको लगा दिया, गैंग्स्टर का नाम है हैपी, हैपी लीली को सब कुछ बता देता है, इन नेट उसे बेचना जाता था, हैपी ने कहा कि तुम बहुत यूनिक हो, सबसे ब्यूटिफुल, मैं तुमें केज में नहीं रख सकता, वो उसे अपने ले पाना जाता है, वो गहता है, तुम्हारा ओडियंस सिर्फ में ही रहूंगा, वो लीली से कहता है, कि मैं चाहता हूँ, तुम अपनी मर्जी से मेरे साथ चलो, लीली भी इसके लिए मान गई, हैपी नेट को मारने वाला था, पर लीली कहती है, तुम दोन उन्होंने एक ट्रक लिया, और एक यैंक्स्टर के पास गया, वो ब्रिटेंड करती है, यैंक्स्टर ने कुछ घर पर मंगवाय हुआ था, गाड़ी से उतर कर, नेट लीली के पास पहुच गया, लीली हैपी के साथ मूवी देख रही थी, नेट कहता है, मेरे साथ चलो, य तुम से बहुत प्यार करता हूँ, हैपी भी मजा करता है, ये जाओ जाओ लेकर जाओ, पर उसके बहुत जारे लोग पीछे थे, वो नेट को बाहर निकाल देते, लीली हैपी को फिर से गया दिया, ये जब तक मैं तुमारे साथ हूँ, उसको कुछ भी होना नहीं चाहिए नेट को रात में लीली के ही सबने आते है, वो बहुत रोता है, उसे पैसो की जरुएत थी, तो एक जगा पर ट्रंकेट बजाने का उसे कॉंट्रेक्ट मिला, उसकी कुछ एडवांस पैसे उसने पहले ही ले लिये, अगली दिन हैपी, लीली को एक बहुत ही बड़े तक कोई भी हैपीनेस नहीं था, पर अब उसे सही लगता है, वो लीली के साथ है, तो बहुत ही हैपी है, अब उसे नाम सूट करता है, उसने लीली को एक ब्यूटिफुल सा डायमंड का नेकलिस दिया, ये दोनों पार्टी में आये, इस पार्टी को देखकर लीली इस थी, इसी पार्टी में नेट ट्रमपेट बजा रहा था, हैपी की इंटर्वी लेने के लिए कुछ लोग थे, तो जब वो बीजी हुआ, तो नेट और लीली फिर से एक दूसरे के सामने आते है, लीली उसे कुछ भी बात नहीं करती, हैपी उसे लेकर चला जाता है, वो लड़की के हाद में कोकेन भी है, उसे जबर्दसी दे देती है, एक्चॉल में जिस आदमी से नेट लीली को चुरा कर लेकर आया था, यह सब उसी आदमी का प्लान था, वो उसे ओवरडोस करकर मार डाना जाता है, उसे लगा तो था, कि वो मर जाएगा, अगर नेट वैसा ही रहता, तो मर जाता, पर उसे हेल्प करने के लिए उसकी फ्रेन आगे, वो उसके जान बचा लेती है, इसके बाद लीली का पता निकाल कर, वो हैपी के घर में घुश गया, वो लीली से कहता है, कि मेरी ही वज़े से तुम अभी आ हो, वो उसे फिर से घर लेकर जाना चात था, हैपी ने सब देखा और उसे मार डालता है, उसे लीली बर शक हो गया, उसे लगा कि लीली भी उसके साथ भाग जाने वाली थी, वो गुश से हमें लीली को बहुत मारता है, वो उसको सब लोगों को दिखाता है, लीली एक मिराकल है, उसे देखने के लिए बहुत सारे पैसे देने के लिए लोग रेडी थे नेक सिन में हम देखते हैं कि नेट के पास उसका फ्रेंड आया हुआ था वो से कहता है कि पुलीस हैपी के क्लब पर आज जाने वाले है उसकी एंजल पकड़ी जाएगी यहाँ नेट को पता चला कि हैपी उसके पीछा आया है उसने का कि यह कितनी ब्यूटिफुल है नेट उसे बहुत मारता है हैपी के लोग इनके पास पहुचे उससे पहले उसने लिली को फ्री कर दिया भागते भागते यह टेरेस तक पहुच जाते है इनके पास अब कोई भी वे नहीं था नेट लिली से कहता है अब तुम्हें उड़ना पड़ेगा वो बहुत ही डर गई थी कहती है मैंने कभी भी किया नहीं है वो कर नहीं सकती नेट कहता है वीन पावरफुल है हमारे पास हाइट है तुम्हें कर सकती हो टेरेस का दर्वाज तोड़कर हैपी की आदमी पहुच चुके थे नेट लिली को किस करता है उसने जम मार दिये लिली भी उसे बचाने के लिए जम मार दिये उसे पकड़ती है और अब वो फ्लाइ कर रही थी हैपी ये सब देखती रह गया उसे फ्लाइ करते करते दूर लेकर चली गई अब हमारा इस मूवी का ट्वीस चाहता है मूवी के फर्स में हमने देखा था कि नेट को मारने के लिए एक आदमी डेजर्ड में लेकर गया है ये दोनों जब उड रहे थे तो नेट ने फिर से उसे स्पोर्ट को देखा वहाँ पर उसकी लाश पड़ी हुई थी इसका मतलब है उसकी मूवी के फर्स में डेथ हो चुकी है जो भी हो रहा था ये उसका गोस्ट था अगर इस मूवी में हम नेट का कैरेक्टर देखे तो एक डीमन की तराई है लिली एक एंजल है एंजल और डीमन की लो स्टोरी बहुत ही फेमस माइथोलोजी है और ये ही इस मूवी के वर्ल्ड में इन्होंने क्रेट की अब ये दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबना में मत भुलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमों के साथ